हेलो एवरीवन, BMCE के लेक्चर थ्री के बारे में बात करेंगे लुब्रिकेशन का। ठीक, देखिए पिछले पिछले लेक्चर में हम बता चुके थे कि लुब्रिकेंट प्रॉपर्टी क्या है, और उससे पहले बता चुके थे कि लुब्रिकेशन क्या होता है, क्यों लुब्रिकेशन की ज़रूरत पड़ती है, ठीक ना। आज हम बात करेंगे lubrication system की, ठीक, और यहाँ से बहुत अच्छा सीखने का प्रयास भी करेंगे। और दूसरी चीज़ की आपका इम्पॉर्टेंट जो लुब्रिकेशन के चैप्टर में जो चीज़ें हैं उसमें से ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है lubrication system, ठीक। सबसे पहले बात करेंगे कि सर ये lubrication system है क्या। ये जो आप देख रहे हैं lubrication system, ये है क्या lubrication system? तो देखिए lubrication system के बारे में हम बात करेंगे जब, तो पहली बात कि कोई भी सिस्टम हम बनाते हैं, आ, बनाते हैं हम छोटे-छोटे स्तर पे अपनी चीज़ों को पहुंचाने के लिए, ठीक, या छोटे-छोटे स्तर पे कार्य करने के लिए हम क्या करते हैं, सिस्टम बनाते हैं, ठीक। ठीक उसी तरह से lubrication system जो है छोटे-छोटे स्तर पे या फिर छोटे-छोटे जगहों पर जहाँ पर फ्रिक्शन हो रहा हो, ठीक, या फिर जहाँ पे फ्रिक्शन के कारण नुकसान होने की संभावना हो, वहाँ पे लुब्रिकेंट, लुब्रिकेंट को पहुँचाने के लिए प्रयोग किया जाता है, ठीक। ठीक उसी तरह से lubrication system काम करता है। जैसे मान लें कि गवर्नमेंट से, गवर्नमेंट की जो मतलब, अ, गवर्निंग पॉलिसी है, गवर्नर की आरबीआई का मतलब जो है पॉलिसीज, वो भी एक सिस्टम है, ठीक ना। वो क्या करता है, छोटे-छोटे स्तर पे बैंकों को पैसा कैसे पहुंचाना है, बैंक तक, मजदूरों तक ऐसे पैसे कैसे पहुंचाया जाए, वही क्या करता है, मेंटेन करता है। ठीक उसी तरह से लुब्रिकेशन जो है आपका, lubrication system जो है आपके बड़े जगह से छोटे स्तर पे, यानी कि एक जगह तेल रखा हुआ हो और आपको कुछ करना भी ना हो, ऐसा आप सिस्टम उसमें फिट कर दें कि अपने आप जहाँ पे फ्रिक्शन हो रहा हो वहाँ पे तेल लगातार क्या हो, पहुँचता रहे, जिससे आपका पार्ट जो है घिसने की संभावना उसमें बिल्कुल ना हो, ठीक। तो देखिए सबसे पहले बात करेंगे कि सर lubrication system कितने प्रकार के होते हैं। देखिए lubrication system तीन प्रकार के होते हैं। एक तो अगर आईसी इंजन में जब हम पढ़ते हैं, मैकेनिकल विभाग में जो आईसी इंजन होता है, आईसी इंजन मतलब अंतर्दहन इंजनों की जब स्टडी करते हैं, बाइक हो गया, चाहे जो भी चीज़ें हो गई, बाइक, फोर व्हीलर, आजकल ज़्यादा आईसी इंजन प्रयोग ही हो रहे हैं, ठीक। तो वही आईसी इंजन की जो भी चीज़ें हैं उन सब में जब हम बात करते हैं तो पाते हैं कि सर आईसी इंजन में कई प्रकार के स्प्लैश सिस्टम, प्रेशर सिस्टम, ये सब जो होते हैं उसमें भी, अ, wet sump, dry sump और मिक्स्ड सिस्टम करके दो तीन चार प्रयोग होते हैं, ठीक। तो ये सब तो आपके आईसी इंजन में है, लेकिन आपको जो पढ़ने हैं वो मुख्य रूप से दो ही हैं, ठीक। एक wet sump lubrication system और एक ड्राई सम्प lubrication system, ठीक। Wet sump lubrication system को हम गीली हौदी भी बोलते हैं। सम्प का मतलब होता है हौदी। देखिए हौदी को आप ऐसे समझ सकते हैं, जो गांव में चारा खाने वाली भैंस जो इस्तेमाल करती है पात्र, उसको हम हौदी, ठीक है ना। तो वही हौदी जो है उसको इंग्लिश में सम्प बोलते हैं, एस यू एम पी। तो wet sump lubrication system का मतलब ये है कि एक ऐसा, ऐसा lubrication system होगा जिसमें एक पात्र होगा, उस पात्र में हम क्या करेंगे, तेल को भरेंगे और तेल को भर के हर जगह जो है जहाँ फ्रिक्शन हो रहा है वहाँ पे हम क्या करेंगे, तेल को पहुँचाएंगे, ठीक। तो एक फि-, आपके बगल में एक फिगर दिख रहा होगा, यहाँ पे नीचे लिखा हुआ वेट सम lubrication system, ठीक। तो आप ऊपर हेडिंग डाल के दो लाइन लिख सकते हैं कि lubrication system जो है मशीन के उन अंगों पे जहाँ पे फ्रिक्शन हो रही हो वहाँ तक तेल को पहुँचाने के लिए सिस्टम का प्रयोग किया जाता है, उसे हम lubrication system कहते हैं, ठीक। यह मुख्यतः कई प्र, कई प्रकार के होते हैं। यह मुख्यतः बस आप निम्न प्रकार के, महत्वपूर्ण रूप से ये मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, बस आपको ये लिखना है। पहला वेट सम lubrication system, इसको हिंदी में लिख सकते हैं आप गीली हौदी स्नेहन प्रणाली, और दूसरा लिख सकते हैं आप ड्राई सम लुब्रिकेशन को शुष्क हौदी स्नेहन प्रणाली, ठीक। ये दोनों आपका हो गया। अब जब इसको लिख लेंगे तो पहला आप हेडिंग डालेंगे वेट सम lubrication system, ठीक। अब आइए इसको हम समझते हैं। सबसे ये फिगर आपके सामने है, ठीक ना। अब देखिए ये है क्या, सबसे पहले बात करेंगे। देखिए एक पात्र है, यहाँ पे हमने लिखा इंजन क्रैंक बेस, ये आप देख लिखे हुए हैं इंजन क्रैंक बेस। सबसे पहले हम कहेंगे कि सर ये क्रैंक बेस क्या होता है। देखिए जहाँ पे आपका क्रैंक होता है, क्रैंक का मतलब कि जो आपकी स्टार्टिंग होती है, जहाँ से गाड़ी जो स्टार्ट होता है उसको हम क्रैंक बोलते हैं, ठीक। आप देखिएगा उसमें से जो निकला होता है एक लीवर, वो क्या करता है, क्रैंक को मोशन देता है, जिससे आपका क्या होता है, मोशन पा करके गाड़ी स्टार्ट होती है, होती है ना। तो उसी के पास देखिए एक जो डिब्बा लगा होता है जहाँ पे आप मोबिल ऑयल डालते हैं, वही आपका क्रैंक केस है, ठीक। मोबिल ऑयल को जब आप भरते हैं तो उसकी कैपेसिटी होती है, किसी में एक लीटर, किसी में डेढ़ लीटर, अपने हिसाब से वो कैपेसिटी एडजस्ट होती है। उसमें जब आप भर देते हैं तेल तो ठीक ऐसे ही तेल यहाँ करके इसमें भर जाता है, ठीक। जब तेल भर जाएगा तो तेल भर के आप छोड़ दिए, अब क्या होगा, अब काम होना स्टार्ट होगा। अब देखिए सबसे ज़्यादा फ्रिक्शन जो होता है आपके मशीन पार्ट में वो बियरिंग पे होता है। बियरिंग जहाँ पे पहिया और हब आपका फिट होता है उसी के बीच में बियरिंग भी लगी होती है, उस वहीं पे आपका सबसे ज़्यादा जो है फ्रिक्शन होती है, और फ्रिक्शन को ख़त्म करने के लिए सबसे ज़्यादा तेल भी वहीं पे जरूर, तेल की ज़रूरत भी वहीं पड़ती है, ठीक। पहले ही बता चुके हैं आपको कि बियरिंग का काम ही है फ्रिक्शन को ख़त्म करना, ठीक। लेकिन हम ये भी चाहते हैं कि बियरिंग भी ख़त्म ना हो, बियरिंग भी बची रहे और मशीन के पार्ट्स भी बचे रहें, क्योंकि दोनों तरफ जब घिसावट होगी तो बियरिंग के घिसने की संभावना ज़्यादा होगी, और बियरिंग जब घिस जाएगा तो पार्ट्स डायरेक्ट कॉन्टैक्ट डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आएंगे तो वहाँ भी आपका दोनों पार्ट्स घिस करके ख़राब होने की संभावना अत्यधिक होगी, ठीक। तो इससे बचने के लिए हम क्या करते हैं, इससे बचने के लिए हम बियरिंग में तेल पहुंचाते हैं। तेल क्या करता है, तेल जा करके फ्रिक्शन को, जो लुब्रिकेशन का काम है वही करता है, ठीक। लुब्रिकेशन पहुंचाते हैं, यही लुब्रिकेशन काम करता है, ठीक ना। देखिए एक मिस्ट वाला सिस्टम जो होता है, मिस्ट सिस्टम जिसको बोलते हैं, मिश्रित भी बोलते हैं आप लोग, इसमें हम लिखे नहीं हैं। मिश्रित सिस्टम जो होता है वो आपका स्कूटर में प्रयोग होता है। देखिए टी सी टू टी फोर्टी ऐसे करके लिखा होता है, टू टी फोर्टी करके, उसी ऑयल को डालते हैं तो वो lubrication system का कार्य करता है, ठीक। वो जा करके अपने आप एक में, सतह मेंटेन करता है जहाँ पे करना होता है, ठीक, तो वो अपना करता है। लेकिन वेट सम्प वाला वैसा नहीं है, उसमें इसमें क्या होता है, एक पात्र की ज़रूरत होती है, ठीक। पात्र में आप क्या करेंगे, तेल को भर देंगे। अब जब तेल भर लिखा है ऑयल पंप, ठीक। जब आपकी गाड़ी स्टार्ट होगी, गाड़ी स्टार्ट होने के साथ ही आपका ऑयल पंप भी क्या होता है।
स्टार्ट हो जाएगा तो तेल को यहाँ से खींचेगा। और जो नीचे आप देख रहे हैं ये क्या करता है, यहीं से तेल जो है रिस रिस कर अंदर जाएगा, एक फिल्टर के तौर पे लगा होता है ये तेल रिस रिस के जब अंदर जाएगा तो पंप से होते हुए जो है तेल आपका, देखिए सबसे पहले बात कि सर क्या तेल यहाँ से जाता है? हाँ देखिए इधर से और इधर से देख रहे हैं जो आप, ऐसे तेल चढ़ेगा, चढ़ करके बीच में फिल्टर लगा हुआ है, छनते हुए तेल जाएगा इसमें, ठीक। अब तेल जब अंदर जाएगा, ये जो देख रहे हैं आप, तेल अंदर जाएगा, अब तेल ये जो अंदर जाएगा, इस तेल की मात्रा जो है जा करके बियरिंग पे टकराएगी, ठीक। बियरिंग पे जब टकराएगी तो वहाँ पे निरंतर तेल बना रहेगा, ठीक ना। अब तेल की मात्रा कितनी होगी ये कैसे नियंत्रित करना है, रेगुलर ब्रीथ जो आप देख रहे हैं, रेगुलर ब्रेथर, ब्रीथ का मतलब उसी तरह से सांस को जो ये भी मतलब मेंटेन करेगा कि कहीं पे तेल की मात्रा कम ज़्यादा हो रही होगी तो ये क्या करेगा, तेल को ऊपर भेजेगा और बियरिंग में क्या करेगा, पहुंचाएगा, ठीक। तो बियरिंग में जब तेल जाएगा तो लगातार जो है ये क्या होगी, इस तरह से आपकी स्नेहक प्रणाली मेंटेन रहेगी और ऐसे जो है तेल लगातार बियरिंग में पहुंचता रहेगा। तो आप लिख सकते हैं इंजन क्रैंक में भरा हुआ जो कार्य सिद्धांत डाल करके हेडिंग लिख सकते हैं फिगर बनाने के बाद कि जो इंजन में तेल भरा हुआ होता है वो क्या होता है, उठ करके जब उठ करके पंप से होते हुए, ठीक, यहाँ से मतलब ऐसे होते हुए ये फिल्टर में जाता है और फिल्टर से छनते हुए बियरिंग पर पहुँचता है, ठीक। तो बियरिंग में क्या होता है, ये बियरिंग में जाता है जहाँ पे स्नेहन प्रणाली मेंटेन रहती है। और मात्रा को नियंत्रित रखने के लिए या फिर जो तेल की मात्रा घटती बढ़ती है, यानी कि ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ से तेल उतना मात्रा में ना पहुँचे, तो उसको भी नियंत्रित करने के लिए हम एक पंप लगाए होते हैं जो ब्रीथर से कंट्रोल होता है। ब्रीथर का मतलब कि यही बताएगा कितना तेल और आगे चाहिए, तो ये क्या करेगा, उस तेल को और आगे भेजेगा और तेल जा करके बियरिंग में टकराएगा, यानी तेल की मात्रा को नियंत्रित रखने के लिए ये सिस्टम प्रयोग किया जा रहा है, ठीक। तो इस तरह से आपकी गाड़ी में lubrication system होती है और ये एक लिमिट पे होती है। लिमिट का होने का मतलब कि दो महीना तीन महीना आप क्या करेंगे, सर्विस टाइम रखे रहेंगे। जैसे ही आपकी वो सर्विस टाइम ख़त्म होगी, आप देखेंगे कि वो धीरे धीरे आपका ऑटोमेटिक वो क्या होगा, धीरे धीरे आगे बढ़ता रहेगा और जब एकदम ख़त्म हो जाएगी तो सर की उस समय सर्विस की ज़रूरत पड़ती है। जब हम सर्विस नहीं कराते हैं तो हमारे पार्ट्स जो है घिस जाते हैं, बियरिंग वगैरह ख़राब हो जाती हैं, तभी हमारे मतलब हमें तब बड़ा वो घाटा सहना पड़ जाता है, ठीक। तो इस प्रकार का सिस्टम जो है क्या होता है, आपका इस्तेमाल किया जाता है। समझ में आ गया lubrication system क्या है, पहला अब ये फिगर बनाने के बाद आप लिख लेंगे इसको बढ़िया से, ठीक ना। अब जब नेक्स्ट लेक्चर पर मिलेंगे तो हम लोग क्या पढ़ेंगे, ड्राई सम्प lubrication system, ठीक। देखिए एक चीज़ समझ लीजिए, ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, इन दोनों में से पक्का एक आएगा ही आएगा, ठीक। इसको आप पढ़ लीजिएगा, फिगर बना लीजिएगा, ठीक। समझ में आएगा तो नहीं समझ में आएगा तो क्या करिएगा, कमेंट करिएगा, ठीक। यूट्यूब में नीचे कमेंट का ऑप्शन रहता है, वहाँ पे क्या करिएगा, आप कमेंट करिएगा, हम देख लेंगे, जहाँ नहीं समझ में आएगा आपको हम पूरा प्रयास करेंगे बताने का, ठीक। तो इसको क्या करेंगे आप, पहले बढ़िया से इस फिगर को बना करके कार्य सिद्धांत जो हम बताएंगे, बताए हैं, बार बार उसको आप लिखेंगे, ठीक। देखिए कई तरीके से आप लिख सकते हैं। पहले कार्य सिद्धांत के पहले आप लिख सकते हैं इसका जो संरचना है, संरचना लिख सकते हैं कि इसमें ये ऑयल पंप लगा लगा होता है, निचले निचले हिस्से में लुब्रिकेशन है, ठीक। ऊपर किनारे पे बियरिंग जो है तेल पहुंचाने के लिए बियरिंग में तेल जा रहा है, फिर ऊपर फिल्टर लिख सकते हैं। ऐसे लिख करके आप कई चीज़ें लिख सकते हैं। चार पाँच लाइन बढ़ जाएगा आपका, ठीक। चार पाँच लाइन बढ़ने के बाद देखिए बढ़ाने की जरूरत इसलिए पड़ेगी क्योंकि इतना अच्छा आप लिखेंगे उतना अच्छा आपको नंबर मिलेगा, ठीक। तो चार पाँच लाइन अगर लिख देंगे ऊपर पहले इसके कंस्ट्रक्शन के बारे में तो आपका और अच्छा जो है क्या होगा, नंबर मिलने की संभावना हो जाएगी। फिर उसके बाद नीचे आप कार्य सिद्धांत हेडिंग डाल करके क्या करेंगे, लिखते चले जाएंगे, तो आपका ये जो है पूरा बढ़िया से हो जाएगा, ठीक। समझ में आ गया होगा, है ना। तो ये लिख लीजिएगा। लिखने के बाद अगला हेडिंग डाल दीजिएगा ड्राई सम्प lubrication system, या फिर इसको बोलते हैं शुष्क हौदी स्नेहन प्रणाली, ठीक। ये कर लीजिएगा और करने के बाद और वीडियो को देख लीजिएगा, बहुत कम है आप लोग तो वीडियो देख लीजिएगा, ठीक ना। चलिए ठीक है, मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर पे, तब तक के लिए सब लोग जो है इस इसको बना लेंगे और दो तीन लेक्चर, दो लेक्चर के बाद ये भी आपका क्या होगा, चैप्टर ख़त्म हो जाएगा, फिर BMCE आपका समाप्त हो जाएगा, ठीक। तो चलिए ठीक है, मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर पे, तब तक के लिए सब सेफ रहिएगा, ओके, thank you.